हेलो एवरीवन वेल्कम अगेन टू लॉन्वरी देटिवन तो देखिए हम लोगोंने सेवन्थ क्लास जो है वो अच्छे से डिडिंग कर ली थी फिर हमने उसके कुश्चन आंसर स्टार्ट कर दिये हैं चेप्टर वन हमारा चल रहा है जिसमें हमने तीस कुश्चन जो है वो लास्ट वीडियो में डिसकस किये थे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा वीडियो को बार बार देखिए जिससे कि ये सभी चीज़ें आपको याद हो सके याद करने का केवल यही तरीका होता है कोई भी शौर्ट ट्रिक नहीं होती है बार बार इनको पढ़ता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं कोश्चन 31 तो हमने लास्ट वीडियो में यहां तक कर लिया था कि राश्ट्रे उध्यान जो है राजे स्थान में तीन है केवला देव राश्ट्रे उध्यान रंधंबो राश्ट्रे उध्यान और मुकुंद्रा हिल्स राश्ट् तो यहाँ पर बाग, भालू, सांभर, नील गाए, मगरमच, तो यह सब ही जो हैं जानवर पाए जाते हैं, तो यह राष्ट्री उद्यान जो है वो भारतिय बाग के लिए प्रसिद्ध है, यह आप याद रखिएगा और रण थम्बो राष्ट्री उद्यान कहा हैं सवाई मा मुकूंधरा हिल्स राष्ट्री उद्यान कहां इस दित हैं, तो यह है कोटा और चित तोड़गर। जिले में फैला हुआ है मुकूंधरा हिल्स राष्ट्री उद्यान। अभियारन्य सब्द से क्या अभिप्राय है तो यहां पर इसका अर्थ है भै मुक्त वन ऐसा वन जहां पर जो वन्य जीव है vaccinated घूम सकेई तो उसे कहते हैं अभियारन्य ठीके अभै धन अरण्य अभियारन्य में भाजो है वो पूरा आएगा तो यह ऐसे वन होते हैं जिनमें सरकार का उदेश्य ही होता है कि जो जंगली जानवर हैं उनको सुरक्षित किया जा सके तो सरकार द्वारा वन शेत्र को यहां संरक्षित किया जाता है राष्ट्रे मरु उद्ध्यान और वन्ने जीव अभिहारण ने कहां इस्तित है तो यह जैसल मेर और बाड मेर चिले में इस्तित है और यहां पर इन उद्ध्यानों में आपको गोडावन, भेडिया, शियार, लॉम्री, चिंकारा और नील गाएं ऐसे वन्ने जीव जो हैं वो मिलेंगे जिसमें सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट पूछा जाता है गोडावन पक्षी के बारे में कि गोडावन जो राज्य पक्षी है गोडावन क्या है राज्य पक्षी है तो यह किस मरे उद्ध्यान में मिलेगा तो यह जैसल मेर और बाड मेर मेर में जो राश्ट्री मरे केला देवी वन्य जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? यह सवाई माधवपुर और करोली में इस्तित है केला देवी वन्य जीव अभ्यारन ने कुम्बलगड वन्य जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? तो यह रासमद, पाली और उदयपुर जिले में इस्तित है तो इतने एरिय में फैला हुआ है कुम्बलगड वन्य जीव अभ्यारन तो यहां पर आपको बाग, भालू, चिंकारा, नील गया जो है वो मिलेंगे कुम्बलगड वन्य जीव अभ्यारन में नेक्स्ट दिकिए फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारन कहां इस्तित है तो याद रखिएगा फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारन उदयपुर जिले में इस्तित है सरिस्का वन्यजीव अभ्यारन कहां इस्तित है? तो important है कई बारे exam में सरिस्का वन्यजीव अभ्यारन के बारे में पूछा गया है तो ये अलवर जिले में इस्तित है और यहां पर बाग, सांभर, चीतल ऐसे जो वन्यजीव हैं यहां पर मिलेंगे तो जब मैंने आपको चैप्टर पढ़ाया था तो आपको बताया था कि Colonel James Todd जो है उनके नाम से ही यह वन्यजीव अभ्यारन का नाम रखा गया तो यह राज समझ, अजमीर और पाली जिले यहां पर इस्तित है और यहां आपको तेंदुआ मिलेगा, भालू मिलेगा, नील गाय मिलेगी, बाज मिलेगा, शियार मिलेगा, रीच मिलेगा तो कुछ इंपोर्टेंट जो होंगे वो मैंने आपको बताये थे कि जो राश्ट्री मरू उद्ध्यान जो है जहां पर गोड़ा वन राज्य पक्षी जो है, जो की जैसल मिर बाड मिर में तो यहां पर मिलेगा, तो यह आपको याद रखना है दूसरा मैंने इंपोर्टेंट यह बताया था कि सरिस्का में भी आपको बाग मिलेंगे सीता माता वन्य जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? यह प्रतापगर्ड, चित्तोडगर्ड और उद्यपूर में इस्तित है और इंपोर्टेंट है कि यहां उढ़न गलेरी जो वन्य जीव पाई जाती है तो ये जो है बहुत महत्वपूर्ण है सीता माता वन्ने जीव अभ्यारण उढ़न के लेरी के लिए famous माना जाता है माउंट आवू वन्ने जीव अभ्यारण कहां इस्तित है तो ये तो आराम से आप लोग याद रख पाएंगे कि ये सिरोही में इस्तित है और यहां आपको जंगली मुर्गा मिलेगा रीच मिलेगी चिंकारा मिलेगा चीतल मिलेगा माउंट आवू वन्यजीव अभ्यारन में मुक्य रूप से किस प्रजाती के लिए प्रसिद है तो ये किस के लिए प्रसिद है जंगली मूर्गे के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद है माउंड आवू वणनेजीव अभ्यारन और ये अभ्यारन कहां है? ये सिरोही जिले में एस्तित है रामगड विश्जधारी वणनेजीव अभ्यारन कहां एस्तित है? तो कुछ जो अभ्यारन के नाम जो है वो आपको देखते ही पता लग जाएंगे कि यहां पर जो है कौन सा वन्यजीव मिलेगा तो रामगर्ड विश्धारी वन्यजीव अभ्यारन इस्तित है बूंदी में और ये विश्धारी सांप के लिए जाना जाता है यहां पर ये सरवादिकों मिलते हैं इसके अलावा बाग भी मिलता है, रीच भी मिलता है लेकिन विश्धारी सांप के लिए ये जाना जाता है जमुवा रामगर्ड वन्यजीव अभ्यारन कहां इस्तित है तो ये है जैपुर जिले में इस्तित है राष्ट्रिय चम्बल गड़्याल वन्यजीव अभ्यारन कहां इस्तित है तो ये है कोटा में सवाई माधोपूर, करॉली और धौलपूर में इस्तित है ठीक है जहां जहां तक चंबल नदी जो है जा रही है तो वहां तक राश्ट्रिय चंबल घडियाल वन्य जीव अभ्यारन इस्तित है ठीक है चंबल नदी के सहारे पर तो यहां आपको घडियाल मिलेगा भेडिया मिलेगा लॉम्री मिलेगी और सबसे ज़्यादा यह जाना ज कोटा बुन्दी और चित दोड़ में इस्तित है बन्द बारेठा वन्न जीव अभ्यारण कहां इस्तित धै तो यह है भरतपुर में कहां पर है भरतपुर में भैसरोडगर्ड वन्यजीव अभ्यारण कहा इस्तित है? भैसरोडगर्ड वन्यजीव अभ्यारण कहा इस्तित है? तो यह इस्तित है चित्तोडगर्ड में ठीक है? इसके अलावा यहाँ पर बसी वन्यजीव अभ्यारण भी है कहां? चित्तोडगड में. सवाई मान सिंग वनने जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? तो यह इस्तित है सवाई माधवपुर में. याद रखिएगा कहां इस्तित है सवाई माधवपुर में. वन बिहार वन जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? वन बिहार वन जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? तो यह धौलपुर में इस्तित है. कहां धौलपुर में इस्तित है? नेक्स्ट देखिए जैसम्मद वन जीव अभ्यारन और सज्जनगर वन जीव अभ्यारन कहां इस्तित है? तो यह कहां इस्तित है? उदेपुर्जिले में इस्तित है. देखिए यहां से प्रशन जो है वो हर 12 एक्जाम में पूछा जाता है और यही पूछा जाता है कि यह वर्नेजीव अभ्यारण कहां है और किसके लिए जाना जाता है तो जो फेमस हैं जैसे कि हमने बात की इता माता वन्न जीव अभ्यारन जो उडन गलेरी के लिए और सरिस्का वन्न जीव अभ्यारन जो की बाग के लिए जाना जाता है तो ऐसे जो हैं ये आपको याद ही रखने हैं और इसके अलावा ये वन्न जीव अभ्यारन कहां है तो उस जिलों के नाम जो हैं वो याद रख आप किसी भी कम्टिशन की त्यारी करो चाहे आप आरे अस्तक्त की करो तो यहां से एक कुशन आपको हर बार एक्जाम में देखने को मिलेगा नाहरगड वन जीव अभ्यारन कहां इस्तित है तो यह जैपुर जिले में इस्तित है नेक्स्ट देखिए शेरगड वन जीव अभ्यारन कहां इस्तित है तो यह इस्तित है बारा जिले में याद रखिएगा बारा जिले में है शेरगड वन जीव अभ्यारन राजिस्थान का राज्य पशु कौन सा है तो वह है चिंकारा ठीक है आपको याद रखना है राज्यस्थान का राज्य पशु कौन सा है चिंकारा ठीके दोनों ही याद रखिएगा कि वन्य जीव की श्रेणी में चिंकारा को पूछा जाएगा और पालतु पसु यदि पूछा जाएगा तो आप बताएंगे मूट ताल चापर वन्य जीव अभ्यारन कहां इस्तित है तो यह इस्तित है चूरू जिले में कहां पर इस्तित है चूरू जिले में इस्तित है राजिस्तान के कौन से वन्य जीव अभ्यारन बाग संड्रक्षन पर्योजना में सामिल है तो यह है रंड थंबोर, सरिस्का और मुकुंद्रा हिल्स ये तीनों बागस अंडरक्षन पर्योजना में सामिल हैं कौन-कौन से रंड थंबोर, सरिस्का और मुकुंद्रा हिल्स वहीं हमने तीन राश्ट्री उद्यान देखे थे राजिस्थान में तो वहाँ पर हमने देख तो आदिके नहीं होना है याद किया याद किया था उसको घठाके याद रख लेंगे सरिस्च का जो कि बाग संडरक्स्षम पर युजना में शामिल ही। दो-तीन बार बोलेंगे कि केवला देव, रन्थंबोर, मुकुंद्रा हिल्स राश्ट्रियुदान हैं, रन्थंबोर, सरिस्का और मुकुंद्रा हिल्स ये बागस अन्रक्षन पर यूजना हैं, तो आपको याद हो जाएगा. राजिस्थान में इस्थित्थ वैट लेंड नम भूमी इस्थल कौन से हैं, तो ये हैं केवला देव, राश्ट्रियुदान और सामबरजील, ठीक है, जो की नम भूमी हैं, केवला देव और सामबरजील. नेक्स्ट दिखिए, और यहाँ पर जो हैं वो प्रवासी पक्षी जो हैं वो यहाँ पर आते हैं, वैट लेंड इस्थल पर. राश्ट्रिय वन नीती कब घोसित की गई थी? राश्ट्रिय वन नीती कब घोसित की गई थी? 1952 इस्वी में घोसित की गई थी राश्ट्रिय वन नीती. तो इसके अकॉर्डिंग बताया गया था कि जो कुल भूभाग का लगवग 33% भाग जो है वो वन शेत्र का होना ही चाहिए. ठीक है? तो राश्ट्रिय वन नीती जब 1952 जो है घोसित की गई थी तो उसकी अनुसार कुल भूभाग का लगवग 33% जो भाग है वह वन शेत्र होना चाहिए. राश्ट्रिय वन नीती के अनुसार कुल भूभाग का कितना प्रतिशत वन शेत्र होना चाहिए? तो मैंने आपको बत जाया कि यह 33% होना चाहिए. नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कुश्चन है, 61. राजिस्थान राज्य की वन निती कब घोसित की गई? तो यह घोसित की गई 2010 में, ठीक है? और यहाँ पर संपून जो भू भाग है राजिस्थान में, तो उसका 20% भाग पर जो है, वन शेत्र होना चाहिए, ऐसा लक्ष्य रखा गया, हाला कि हुआ नहीं है, अभी राजिस्थान में, वन शेत्र जो है, वो केवल लगवग 10% है, लेकिन उद्देश यह है कि 20% तक इसको होना चाहिए, ठीक है? और वहीं राश्ट्री वन नी थी, जब 1952 की अनुसार हमने देखा कि वहाँ 33% वन शेत्र होना चाहिए, ऐसा लक्ष्य रखा गया था, तो इस तरीके से यह चैप्टर जो है वो आपका कम्प्लीट होता है, मिलते हैं, नेक्स्ट चैप्टर के साथ, थेंक यू!